योजना तो तुम्हारी बहुत अच्छी है लेकिन वीर लोग पर सुरक्षा कवच वापिस लगाया जा चुका है और बाल वीर वो पहले से भी जादा ताकतवर बन गया है और ऐसे में तुम्हारे उस नए महमान को यहां कैसे लेकर आएंगे दिमनासा वीर लोग के सुरक्षा कवच से भी जादा शक्तिशाली होता है एक और कवच भैमार एक मा की ममता का कवच एक मा की ममता किसी भी कवच को तोड़ सकती है और उसी ममता का फाइदा उठाएंगे हम उस नए महमान को लाने के लिए एक पल्ले कुछ भी नहीं पड़ा अपके फिर भी सवाल पुछने में शरम आ रही है क्या अब ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ मैं तो यह कह रहा हूँ कि जरा पूछे ना पहरानी से कौन सी मा किस की मा मतलब कालो की सरल भाषा में समझाई है समझना चाहते हो तुछ चलो मेरे साथ प्रिद्वी लोक पहरानी यह गलत बात है मुझे पहिना दी एक लंबी सी कच्छी और खुद बन गई एक कतरनाल चुलेल से एक प्यारी सी बच्छी इसा मैं नहीं कह रहा हूँ वी लोक वाले कह सकते हैं वी लोक वालों को बूल जाओ तौबा तौबा जुकि अब जो मैं करने वाली हूँ वो उनकी सोच से भी परे है अब मैं देखती हूँ कैसे होता है विवान का वीड दिलग जल बेटा जल्दी छेडा की दुकान पर चलते हैं दिवाली की वज़े से वहां बहुत भीड लगी पड़ और बाद में तुझे तुझे दिवाली के महत्व के बारे भी समझा है हाँ राताजी, क्यों नहीं, आज आपसे सब कोच्षा मत लेना चाहता हूँ अरे च्वह जिदा, च्वह जिदा अ च्वह जारू मुझे कपसे खड़ा रहे को मेरा जल्दी देदू लेट बेट ए है छेड़ा जिदा जल्दी जल्दी गोड़ गोड़ अंकल गोड़ दीजी ना अरे आप लोग एक हेट करके वोलिये मेरे सिर्फ दो ही काने और मेरा एक ही हाथ चल रहा है पचा सुर्ण दीजी अरे छेडा जी मैने तो नमग मांगा था आपने तो खाने वाला सोड़ा दे दिया अरे भाई क्या करूँ एक तो दीवाली के वाज़े से इतने भीड है और छोटो को भी आज ही छुट्टी करनी थी अरे छेडा अरे छेडा गोड़ चेडा मैं यहाँ ख़ाँ चेडा जल्दी करो अरे छेडा जी आप कहो तो आज के लिए मैं पका छोटो बन जाओ हांकल, इनको बात रखो, दिवाली पे आपका दिवाला निकाल देंगे जी नहीं, बल्कि भीड का फाइदा उठाकर जो लोग बाहर जे चिप्स के पैकेट चोरी करते ना, मैं उनका ध्यान लखूँगा अच्छा, अगर तुम मदद करना ही चाहते हो, तो लग जाओ, चाय, पानी, शाम का नास्ता और दोसो रुके रोज का, दे दूँगा अरे, सही है, मंजूर है, चल, बताजी क्या ची आपको अरे, सुरो, सुरो, तुम इनको अर्टेंट करो, बैं पाकी सब को देख लूँगा, ये सब पर भारी है हाँ बाई, हाँ, तो बताजी, क्या चाहिए आपको साड़े साट्व अगराम गुड जाहिए दादाजी के लिए ठीक है, हाँ, गुड, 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 ये रहा हो गया आरे, चाहर क्राम जादा क्यों देरे हो, छेडा अंगल का तो नुक्सान करवा रहे हो ना ठीक है, ठीक है ठीक है, तो पैसा देंगे तो दो गुड क्यों लेंगे? घ्यक है ये, ये दो ग्राम ठीक है? ये पांच ग्राम जादा हो गया काका, मेरी तरफ से पांच ग्राम एक्स्ट्रा, दिवाली का बोनस समज के ले लो नहीं नहीं चेड़ा जी, हम साड़े साथ सो ग्राम गुड़ी लेंगे, ना हम अपना हक छोड़ते हैं, ना किसी का हक मारते हैं मारो इत्था पर मुझे लेकिन क्यों बहरानी? देखो अधर पालपरी मस्तिपरी चल्दी मारो मुझे अब देखो अगर बच्चे पर हमला होगा तो बालपर ही उससे बचाने सरोर आईगी समझे अब मारो मुझे अरे लेकिन नहीं हमत नहीं हो रही है भैरानी कई आपने गुस्सन आकर मुझे जिंगुर बना दिया तो तुमने मेरा अधेश नहीं माना तुम्हें मत्छर बना दूँगी नहीं दूह मारता हूँ नहीं, दूह नहीं लुप अगर इस पच्छी के रुप में नहीं तो दोचा रूप जापर लगा देता लेकिन आपका यह रूप दिखकर हात नहीं उट्छा है नहीं देखो भाई जब तक कांटा साड़े साथ सो ग्राम पे नहीं आता, तब तक हम यहां से नहीं ही लेंगे. लगता है अब एक ही रास्ता है, मुझे अब वही करना होगा जिसका मैं हमेशा से खिलाफ था. जा दो. अरे देखे दादाजी हो गया साड़े साथ सो ग्राम, ठीक है? जा एक ग्राम कम, ना एक ग्राम जादाँ चलो, देदो फटा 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 अरे यह लोग अरे बेटा, मैंने सो रुपय दिये, पचास रुपय लेकर तुम आ जाना, यह गूड के इंसाफ के चकर में मुझे मंदिर जाने में देर हो गई, मैं मंदिर जाता हूं, तुम पचास अब होगी इसकी लोब परिक्षा, यह लोग, अगर पांसो का नोट देखकर तुम वापस आए, तो लोब परिक्षा में तुम सफल हो जाओगे, और अगर नहीं आए, तो तुम बालवीर बनने के लाएब, नहीं हैं क्यों मारे हो क्या, मैंने इसकी चॉकलेट चीनली तो यह बचाने लगी और शोर मुझे बिल्कुल पसंदी है, अरे लिकेन गलती तुम क्यों मारे हो इसे, तो क्या हुआ हुआ, आजकल जमाना ही वैसा है, जो गलत है वैसा ही है, सौरी, मेरा दिल बदल गया, मुझसे गलत चॉकलेट खाने कामन होगा, तो खाजोर खालूंगा, ठीके, भागता हूँ मैं, है, है, अच्छा, बच्चा उट्टो, तुम, तुम ठीक तो हो ना, हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हो, मैं अब भी पान लिक रही है, यह तो पान जोगा नोटे, बस सारे जानुपे, इसमें कैसे आएगी, सल्मान भाई वाली शेरवानी, एक हजार आप दे दो, प्लीज, नहीं मिलेंगे, अगर मैं यह पैसे रख लूँ, तो सल्मान भाई वाली शेरवानी कारेने में, सिर्फ पांचो रुपे का जोगाट करना बड़ेगा, लेकिन मम्मे ने कहा था, कि जिस पैसे पे अपना हाँ नहीं होता, वो रखना मिल्कुल गलत बात है, बहुत अच्छे वीवान, पहली बार खुद को गलत साबित होते हुए देखकर, खुशी हो रही है, लेकिन अगर मैंने यह पैसे वापस कर दी, तो शेरवानी कैसे कर देख पाऊंगा, दादाजी से उमीद थी, लेकिन वो तो अपने गुड़ के पचाश रोबे भी वापस देने को बूल कर गया है, पजात की पथली पांचो का नूट, दोस भाईया ने दिया है, तो फेर है, गलती उनकी हुई न, मेरे तो सब बुड़वला कुआ, मुझे फोरान ये बात मा को बतानी होगी, अरे छिडाजी, इनको 20 रुपे दे देना, मैं अभी आया, अरे ये लो, ये लो, पाने पी लो, मुझे उस लड़के से बचाने के लिए शुक्रिया, बालपरी, इसे कैसे पता चला कि मैं बाल पर ही हूँ, सुन, अरे, अभी तो ये ही थी ये लड़की, कहां गई? ये ही होने चाहिए वो, बच्ची, पहां गई? आओ, बालपरी, आखिर भसी गई तुम मेरे कांटे में, अब समय आ गया है काल लोग जाने का, मा, विवान लोब परिक्षा में हार गया, लिकिन बालवीर, परम परिक्षा में अभी भी दो इम्तिहान बाकी है, और जब तक ये पूरे नहीं हो जाते, हम कोई फैसला नहीं ले सकते, ठीक है मा, लिकिन काले तारे का समय नजदिक आ रहा है, इसका मतलब है हमें वीरतिलक, जल से जल्द करना होगा, और इसलिए ये बहुत जरूरी है, कि विवान की बाकी के दो परंपरिक्षाए, जल से जल्द पूरी की जाए, हाँ, ठीक है बाल फीर, चलो, चलिए, फृच्षी वालों की एक कावत है, खाया विया कुछ नहीं, खिलास तोड़ा पारा आना, आपके जाथ मूह हो रहा है भेरा नहीं, बाल परी तो भावनाओं के काटे में फसी नहीं, उल्टा आपके मरम मत हो गई तब यस से, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ठालों वाले बोलेंगी, तिम्नासा, लगता है तुम्हारी चालाखिया अब पुराने हो गई है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता भेमार, कि तिम्नासा के काटे में ये भोली सी, बालपरी ना फसे, रुको, मुझे, मुझे एक बहुत जरूरी काम है, तुम दोनों जाओ, मैं आती हूँ, लेकिन बालपरी, इस समय परम परिक्षा से ज्यादा जरूरी क्या हो सकता है, सही समय आने पर मैं सब कुछ बता दूँगी, फिलहाल तुम दोनों वैसा करो, ज़से मैं कह रही हूँ, ठीक है, देखा, सदियों से ये तरकीब काम करती आ रही है, जजबातों में बहने की, इन जजबातों में आकर कोई किसी के लिए जान देता है, तो कोई किसी के जान लेता है, अब जल्दी से तुम लोग दक्षिन दिशा की और जाओ और अगनी द्वार बनाओ, मैं इस बाल पर इको लेकर जल्दी ही आती हूँ, काल लोक, सुनो, अब तुम्हें काल लोक ले जाकर ही रुकूंगी मैं, सुनो, मेरी, मेरी बात, सुनो, रुको, पहली क्यूं रोक दिया इसने, इतनी दूसे तो बाल परी को अगनी दौर के अंदर खीजना ना मूम्किन है, बेटा, मैं तुम्हें कबसे आवाज दे रहे हूँ, तुम रुक्यों नहीं रहे हो, माफ कीजेगा, मुझे सुनाए नहीं दिया, बाल परी, तुम्हें, तुम्हें मेरा नाम कैसे पता है, नाम ही नहीं, मुझे तो ये भी पता है, कि कई सालों पहले आपने परी लोग से एक छोटी बच्ची को बहार नुकाल दिया था, अरे रे, कितना कुछ सिखाएगा अखिर ये तुबा तुबा आपको, सर में कुछ है भी, या धूल भरी आंदिया उट रही है सर के अंदर, तुम्हें, एसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा कालों पहले बोलेंगे, आपको ये अगनी दुआर बनाते हुए देखकर, और आपको मखकोडा बना देगी, चलेगा आपको! आपको ये तो तु बेवकूफ, और कभी-कभी अकलमंदी की बात कर देता हुए हमारा अगला कदम क्या होगा, बालवीर? इस विवान को तु देखो, ये अभी सेही लोग परीक्षा में असफल होता हुए दिख रहा है। देखना, गोपु सुत्ली, इस पर दिवाली के स्टाइलिश सेतारा, विवान ही चीतेगा, और तुम दोनों को भी रहना रपाना है, ठीके ना? ताकि पर्ष्ट, सेकेंड और थर्ड प्राइस को ही मिले, और चिंदू-चिंदी को मिले, कहने का चिल्का! लेकिन तुझे अपनी स्मार्ट पैस में इस्ता वरुसा कैसे? कि तु भी फर्स्ट पैस दितेगा, ना तो तु चीफ कैस का भान जाए, और ना तो तेरे ओपर बालवीर का आशरवाद है, फिल? नहीं चाहिए मुझे बालवीर का आशरवाद! मेरे ओपर तो मेरी मा का आशरवाद है! हुँँँँँँगा, तो कॉम्पेटेशन के जज को रिश्वत देखा? पोस्ट प्रेश जीतने के लिए, वेरी बाड विवान! हरे सुतली, विवान कभी रिश्वत नहीं देता, और मैं तो अपनी महनत की कमाई से, सल्मान भाईवाली शेरवानी करी दूंगा, और कॉम्पेटिशन में चा जाओंगा! तो ये पांचो रुपे अलग से, लोग! अरे तुम लोग भी के इंकम टेक्स वालों कीतार है इतने सावाल पूछ रहे हैं? एक अरे बता है की को अरे मतों बंधता है? अरे मेरे झालयर में नहीं को मतों है, हमतों हमें आपले दीख के अर कमीच घए है पारचानों कैसे कैसे हो सकता है। चुतली को अपनी ममी याद आ गई और मेरी ममी को मेह याद आ गया। चलो दीदी। रसने तो अपने दोस्तों तक को सच नहीं बताया। यह लोग परिक्षा में पूरी तरह से आसफल हो चुका है। तो क्या विवान सच में बालवीर बनने के लायत नहीं है। यह लोगिया।